बच्चों, मैं अलका नानी आज फिर एक कहानी लेकर सबके सामने उपस्थित हुई हूँ। कहानी कितनी ही पुरानी हो, लेकिन आज भी उतनी ही शिक्षा और प्रेरणा दे जाती है जितनी उस समय पर जब यह लिखी गई थी। कुछ लोगों ने यह कहानी सुनी होगी और कुछ ने नहीं, लेकिन कहानी सुनकर सब बच्चों को मज़ा अवश्य ही आएगा। इस कहानी का शीर्षक है भेड़िया आया-भेड़िया आया। एक गांव में एक चरवाहा था जो गांव की भेड़ बकरियों को इकट्ठा करके जंगल में घास चराने ले जाता था और शाम को वापस ले जाता था। एक दिन वह बीमार पड़ गया तो उसने अपने बेटे को बोला कि जब तक मैं ठीक नहीं हो जाता तब तक भेड़ बकरियों को लेकर तुम जंगल में जाओगे और शाम को वापस लेकर आओगे। बेटा ऐसा ही करने लगा, लेकिन बेटा थोड़ा शैतान था। उसके दिमाग में कुछ शैतानी करने की इच्छा होने लगती थी। एक दिन उसने सोचा कि गांव वालों को बेवकूफ़ बनाया जाए, तो वह ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, भेड़िया आया-भेड़िया आया, बचाओ, बकरियों को बचाओ, भेड़िया बकरियों को खा रहा है, बचाओ बचाओ बचाओ। गांव वालों ने जब उसकी आवाज़ सुनी तो वे डंडे लेकर दौड़ते हुए आए और उस बच्चे से पूछा कि कहाँ है भेड़िया? तो वह हंसने लगा और कहने लगा, बुद्धू बनाया बड़ा मज़ा आया, बुद्धू बनाया बड़ा मज़ा आया। गांव वालों ने उसको डांटा और वापस चले गए। दो तीन दिन के बाद फिर उसको शरारत सूझी और उसी तरह से चिल्लाया, भेड़िया आया-भेड़िया आया, मेरी भेड़ बकरियों को खा रहा है। गांव वाले डंडे लेकर दौड़ते हुए आए तो फिर बोला कि बुद्धू बनाया बड़ा मज़ा आया, बड़ा मज़ा आया। गांव वालों ने फिर उसे डांटा और वापस चले गए। एक दिन ऐसा हुआ कि वास्तव में भेड़िया आ गया और वह लड़का ज़ोर से चिल्लाया, भेड़िया आया-भेड़िया आया, बचाओ बचाओ बचाओ। गांव वालों ने सोचा आज फिर शरारत कर रहा है, तो किसी ने भी ध्यान नहीं दिया और कोई भी नहीं आया। भेड़िया दो तीन बकरियां खा गया। वह लड़का घर पहुंचा तो पिताजी ने बहुत डांटा कि तूने आवाज़ देकर गांव वालों को क्यों नहीं बुलाया? बेटे ने बोला, मैंने तो आवाज़ लगाई थी लेकिन कोई आया ही नहीं। जब पिताजी ने गांव वालों को कहा तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा बेटा बहुत शैतान है, पहले दो बार वह शैतानी कर चुका और झूठ बोलते हुए हमको बुद्धू बनाया, तो तीसरी बार भी हमको ऐसा लगा कि वह बुद्धू बना रहा है, इसलिए हम कोई भी नहीं गए। तो उसके पिताजी ने उसको समझाया कि देखो, हमेशा सच भी बोलना चाहिए। इस तरह से शैतानी करोगे और झूठ बोलोगे तो लोग तुम पर विश्वास नहीं करेंगे और वक्त आने पर तुम्हारी सहायता भी नहीं करेंगे। वह इस बात को समझ गया और भविष्य में फिर उसने कोई शैतानी नहीं की। तो बच्चों, आप लोग समझ गए ना कि हमें ऐसी कोई शैतानी नहीं करनी चाहिए कि लोग हम पर विश्वास करना छोड़ दें और वक्त आने पर हमारी सहायता भी नहीं करें।
यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी अच्छी कहानियाँ आपको समय पर मिलती रहे। फिर मिलेंगे अगली कहानी के साथ। नमस्कार।